देखिए बड़ा लंबा सवाल है उसका जवाब बहुत ज़्यादा लंबा है लेकिन अभी मेरा मानना है कि इन सवालों के मुफीद जवाब का ये सही वक्त नहीं है थोड़ा वक्त लगेगा राज़ीत में जब इस तरह की स्थियाथ आती है अलक्शन डेक्लेर हो जाता है तो दलों से आना जाना खास तोर से एक anticipated move होता है जो चुनाव लड़ने वाले होते हैं राजित करने वाले होते हैं वो होता है लेकिन मुझे लगता है कि आने जाने कि इतनी चर्चाएं हो गई कि जितनी सेनाएं हैं सबने अपनी अपनी प्यारिफिकर लिए इसका सबसे बड पूर्वांड खाली आप उत्तर प्रदेश भाजपा के जो अध्यक्ष है स्वतन देव सिंग के उनके आज के बयान से समझ सकते हैं पूर्वांचल बेस्ट सुहेल देव राजवर पार्टी के अध्यक्ष हैं और पूर्वांचल के सबसे प्रमूखेलाई हैं अखले से मंतरी होंगे ये होंगे मुझे लगता कैसे मोगे पर जिम्मेदार राजवर नताओं को जो राजनीत ही कर रहे हैं और राजनीत की इमताहन का वाक्त है इस तरह के बयान से बचना चाहिए यह कोई एक साल बात चुनाओ नहीं होने, दो साल बात चुनाओ नहीं होने हैं, अगर डेर सो नहीं, पंदरा विरायग भी नहींगे, जो प्रकास राजबर जनता को क्या बताएंगे, चुंकि ध्यान रखिएगा, जनता को बताने का जो तरीका अभी सामने आया है, जो जो बंदिस है, पर्थम दिश्टिया 15,000 कोई रैली करके आप इस तरह का, अच्छा महीने पहले आपने रैली की होती, इन महीने पहले महीने पर पहले रैली की होती, एक लाग के भीड़ मापे इस बात को चलाते तो मतलब होता, आप देके स्वतन देव सिंग ने क्या कहा, हमको आपको सब को पता है कि अगर अपने बहुत से स्टिंग विदायकों की टिकट नहीं काटेंगे, तो पांच साल के कारेकाल को ले करके जनता का गुस्सा नाराजगी, यानि एक जो स्थाई, बड़े पैमाने की एंटी इंकम्बेंसी होती है, उसके साथ ही, लोकल नारा दल को प्रतित करते हैं, और जिन से लोगों का पेक्षाएं होती है, विदायकों काम नहीं हुए, विदायक नाराज रहे, विदायक टेड़े रहे, परशान रहे, इस सब जानते हैं, तो तो खुद मुसीवत में हैं, और इस मुसीवत को टालने के लिए ही संभूता, यह त जो खबरें आ रही थी कि वारतियंता पार्टी शायद अब तक इतिहास में सबसे अधिक कटाई-छटाई करेगी मुझूदा विदायकों, लेकिन आज बयान आ गया, विदायक का कि किसी भी सिटिंग विदायक का ठिकत नहीं कटेगा, यह बड़ी चीज है, इसके बड़े दचाँ